हाय फ्रेंड्स, मेरे YouTube channel Gharelu nuskhe asardar upay में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको चेहरे के साथ साथ पूरे शरीर के रंग को निखारने का आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। यह नुस्खा आपकी त्वचा के रंग को निखारेगा, साथ ही इसके इस्तेमाल से आपकी त्वचा ग्लोइंग होगी, साथ ही आपकी त्वचा के दाग धब्बे दूर होंगे। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को ऑन कर ले ताकि मेरे नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। अक्सर हम अपने चेहरे पर ध्यान देते हैं, साथ ही अपने शरीर के बाकी हिस्सों पर ज्यादा ध्यान नहीं देते, जिससे हमारे चेहरे और हमारे शरीर के रंग में काफी फर्क नजर आता है। लेकिन मैं जो नुस्खा बताने जा रही हूँ, यह नुस्खा आपके चेहरे के साथ साथ आपके पूरे शरीर के रंग को निखारेगा और आपके पूरे शरीर की त्वचा को ग्लोइंग बनाएगा। इस नुस्खे के लिए सबसे पहले आपको लेना होगा दही। आपको दही लेना है। दही हमारी त्वचा के रंग को निखारता है, साथ ही यह हमारी त्वचा को स्मूथ बनाता है, साथ ही हमारी त्वचा को ग्लो देता है। दही के इस्तेमाल से रूखी त्वचा से छुटकारा मिलता है और त्वचा सॉफ्ट, स्मूथ और खूबसूरत हो जाती है। आपको दही लेना है अपनी आवश्यकता के अनुसार। इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है शहद। इसमें आपको शहद मिक्स करना है एक चम्मच। शहद हमारी त्वचा को मॉइस्चराइज करता है, यह हमारी त्वचा में नमी बनाए रहता है, जिससे हमारी त्वचा ड्राई नहीं होती। इसके अलावा शहद हमारी त्वचा को ग्लो देता है, जिससे हमारी त्वचा काफी ग्लोइंग दिखती है। इसके अलावा शहद हमारी त्वचा के रंग को निखारने में काफी मदद करता है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है ऑलिव ऑयल। आपको इसमें जैतून का तेल यानी कि ऑलिव ऑयल मिक्स कर लेना है, लगभग आधा चम्मच। ऑलिव ऑयल विटामिन ई से भरपूर होता है। जैतून के तेल के इस्तेमाल से हमारी त्वचा के रंग में निखार आता है, साथ ही यह हमारी त्वचा को सॉफ्ट और स्मूथ भी बनाता है। इन सारी चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब आपको इसका इस्तेमाल अपनी त्वचा पर करना है। अपने चेहरे के साथ साथ अपने शरीर के बाकी हिस्सों पर भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे लगाने के बाद आपको इससे मसाज करनी है। इस तरह से आपको लगभग पांच मिनट तक मसाज करनी है। पांच या सात मिनट आप इसे मसाज करें। मसाज करने के बाद आप इसे लगा के बीस मिनट के लिए छोड़ दें। बीस मिनट के बाद आप नॉर्मल पानी से इसे धो लें। इसका इस्तेमाल आप पूरे शरीर पर कर सकते हैं। नहाने से पहले आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
यह बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इसके इस्तेमाल से आपकी त्वचा के रंग में काफ़ी निखार आएगा और आपकी त्वचा ग्लो करेगी। आप इसका इस्तेमाल हफ़्ते में तीन से चार बार कर सकते हैं या आप चाहें तो इसे रोज़ाना भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा असरदार है। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।